Hello friends, Manji food channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ तुअर दाल से बनी बिल्कुल ही नई और यूनिक सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे आप जब घर पर सब्जी न हो तब भी चटपटी और मसालेदार सब्जी खाने का मन हो तो आप इस सब्जी को बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए ना मैंने एक कप तुअर दाल ली है, इसे एक बाउल में ले लेंगे। इसे ना साफ धो लेंगे और फिर बाद में ना चार से पाँच घंटे पानी में भिगो के रखेंगे। एक कप या एक कटोरी तुअर दाल चार लोगों के लिए सब्जी सफिशिएंट है। तो जब फूल जाती है ना तुअर दाल तो इसकी क्वांटिटी डबल हो जाती है। तो ये मैंने पहले ही भिगो के रख ली थी और इसे साफ धोकर इसका पानी मैंने निकाल लिया है। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें थोड़ी अदरक डालेंगे। ये मैंने एक इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, जैसे बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है, तो इसे डाल देंगे। और ये कुछ लहसुन की कलियाँ है, हरी मिर्च, तो ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यदि ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो ज़्यादा डालें या कम। और आधा चम्मच जीरा। और अब हम इसमें ये जो दाल भिगो के रखी थी ना, इसे डाल देंगे। और अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तो मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए एक बढ़िया पेस्ट बना बनकर तैयार है। तो ध्यान रहे हमने इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। दाल को सोक करने के लिए जो पानी लिया था ना, उसमें जितना पानी होता है उसी पानी से हमने इसे पीसा है। अब हम एक प्लेट लेंगे, इस तरह से प्लेट लेनी है हमें। देखिए किनारी जो है ना उसकी, वो थोड़ी बड़ी हो। और प्लेट को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और हमने जो पेस्ट बनाया था ना उसे इस प्लेट में फैला लेंगे। तो देखिए इस तरह से फैला लेंगे पूरी तरह से। तो ये देखिए पेस्ट मैंने पूरा यूज़ नहीं किया है, इसमें एक से दो चम्मच पेस्ट मैंने रहने दिया है, तो इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो मैंने एक कढ़ाई में पानी रखा है, ये मैंने पहले ही बॉयल करने रख दिया था। उसमें बीच में एक कटोरी रखी है, उसमें भी पानी रखा है, नहीं तो कटोरी तैरने लगती। और उस कटोरी के ऊपर हम इस प्लेट को रख लेंगे और इसे ढककर भाप में पकाएंगे। तो इस तरह से हम इसे भाप में पका लेंगे। तो हमें ज़्यादा नहीं, बस दस मिनट ही पकाना है। तो आप देख सकते हैं ग्राइंडर जार में मैंने जो दाल का पेस्ट था ना वो एक दो चम्मच बचा लिया था। तो इसी में ना हम प्याज डालेंगे। तो प्याज मैंने एक मीडियम साइज़ का लिया है, जैसे रफली चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर, हरी मिर्च, थोड़ा अदरक और थोड़ा लहसुन। ये हम ग्रेवी के लिए कर रहे हैं, इसलिए इसमें अलग से अदरक और लहसुन फिर से डाल रहे हैं। और यदि आप प्याज और लहसुन नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब हम आगे की प्रोसेस कर लेंगे। तो दस मिनट हो गए हैं, अब गैस को हम ऑफ कर लेंगे और इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए एकदम परफेक्ट ये पक गए हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम ग्रेवी बना लेंगे। एक बर्तन लेंगे, उसमें ऑयल डाल लेंगे। तो मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल गर्म होने पर हम इसमें राई डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा और वन पिंच हींग और करी पत्ता। तो इसका हम एक बढ़िया तड़का लगा लेंगे। राई जीरा का तड़का लगाने के बाद गैस को हम ऑफ़ कर लेंगे, ताकि हम जो मसाले डालेंगे ना वो जले ना। यदि गैस ऑन रहेगी तो मसाले जल जाएंगे, क्योंकि ऑयल भी गर्म है और पैन भी गर्म है, तो इसकी गर्माहट में हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे। इसमें डालेंगे ज़रा सी हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। मैंने दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। आप सब्ज़ी कितनी तीखी चाहते हैं उस हिसाब से। आधा चम्मच जीरा पाउडर आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच किचन किंग मसाला, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, यदि हो तो ज़रूर डालें, और एक चम्मच धनिया पाउडर। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए गैस की फ्लेम बंद करने के बाद भी मसाले कितने अच्छी तरह से पक रहे हैं। यदि हम गैस की फ्लेम चालू रखते तो मसाले जल जाते। और अब हम गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे और जो हमने मसाला पीस के रखा था उसे डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो मसाले को हमें ऑयल छोड़ने तक होने देना है। तो ये देखिए साइड से ना मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें ना पानी डाल देंगे। तो पानी डालते समय जो ग्राइंडिंग जार में हमने मसाला पीसा था ना, उसी में थोड़ा पानी डाल के उसे घोल के उसी पानी को डाल रही हूँ मैं और इसे मिक्स कर लेंगे। अब ग्रेवी की थिकनेस आपको जितनी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल लें इसमें। अब इसमें स्वादानुसार नमक डाल लेंगे। तो मैंने आधा चम्मच लिया है और अच्छी खुशबू और स्वाद के लिए थोड़ी कसूरी मेथी डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स करके इसे अच्छा उबाल आने देंगे। तो ये देखिए ये ठंडी हो, ठंडे हो गए हैं। दस मिनट के लिए मैंने इसे फ्रिज में भी रख दिया था। ये देखिए इसने साइड से छोड़ दिया है, इसका मतलब ये बराबर पक गए हैं। अब हम एक फोक लेंगे, फोक में ना इस तरह से ऑयल लगा लेंगे। तो फोक से इस तरह से पिक करेंगे ताकि जब ये ग्रेवी में जाए ना तो ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। थोड़ा ना पकड़ के इस तरह से हाथ से दबा के करें, नहीं तो ये प्लेट से बाहर निकल आएगा। और उसी तरह हम जो नाइफ़ लेंगे ना कटिंग के लिए, उसे भी हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि कटिंग करते समय नाइफ़ में चिपके ना। तो इसे ना हम छोटे छोटे क्यूब की तरह काटेंगे, बिल्कुल पनीर की तरह। पनीर के जैसे पीसेस होते हैं ना, बस उतने। या फिर आप अपने पसंद से इसे कोई भी शेप में काट सकते हैं। ये देखिए कि ये कितने स्मूथली कट रहे हैं। इस सब्जी को ना आप ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि घर पर सब्जी बनाने का कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है, जैसे सब्जी भी नहीं है, आलू भी नहीं है, बेसन भी नहीं है, लेकिन तुअर दाल तो सभी के यहाँ अवेलेबल होती ही है। और वैसे भी बारिश के मौसम में सब्जियाँ काफ़ी महंगी हो जाती है और कुछ लोग तो बारिश में हरी सब्जियाँ खाना बंद भी कर देते हैं, तो उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो ये देखिए कितने स्मूथली निकल गए हैं और कितने सुंदर दिख रहे हैं। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में बॉयल आ गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे। ग्रेवी में डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक से दो मिनट या फिर एक बॉयल आ जाए, बस इतना ही। ये देखिए ये सब्ज़ी कितनी बढ़िया लग रही है, एकदम चटपटी और मसालेदार। ये देखने में जितनी मसालेदार और चटपटी लग रही है ना, खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। बस इसमें बॉयल आ गया है तो अब हमें इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और अब हम इसे ना धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी बढ़िया सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। तो ये देखिए बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में वो सामान जो हमारे घर में अवेलेबल होता ही है, उन्हीं सामान से हमने इतनी बढ़िया सब्ज़ी बना ली है। ये बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही मसालेदार चटपटी। तो आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video.